सासरी काल आज जासी करांगे गाल इंडिपेंडेंस ओफ रेक्टेंगलर या परपेंडिकलर कमपोनेंट्स इंडिपेंडेंडेंस दा मतलब है एक दूजे ते डिपेंड नहीं कर दे इंडिपेंडेंट हान, कौन परपेंडिकलर कमपोनेंट जेवें आसी एक वेक्टर दे दो कमपोनेंट काट दे सी ये थे मैं फोटो भी बनाई भूए है एज़ळा रेड पोनेंट है एज़ड़ा दो कमपोनेंट जासी स्प्लिट किता है horizontal component ते vertical component दो बंदई बन आया होंग जड़े दसदे पे एया एक तरह दना horizontal component ते vertical component नूँ ते आसी लेखिया होया है कि आजाध हान एक दूझे नाल इना नूँ फर्क नहीं पैंदा खास करके त्यान रखनी है चीज़ जड़ी ऐसी जदो एक परपेंडिकलर होन एक दूझे तो 90 डिगरी होन ताहीं यह गाल होईगी यानकि साटे जड़े component है स्प्लिट कर दे है horizontal तो 90 डिगरी होन दे है तो उत्थे तर लागू हो नहीं है चीज़ एक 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 जामपल ना समझते हैं जिवें एक box होवे इत्थे में box रख्या है बाकी सारी यह चीज़ा पूल जो है ना किते रख्या है किते नहीं बस main असी जड़े मेरी force है मैं थोड़े जा picture बना दिए यह तो अड़े बाल खड़े ठीक है क्या फर्क पवेगा तो अनू मेरी force लांदा जी पवेगा जी है ना तो अनू सामझे दिसना यार मैं ताकत नहीं ला पा रहे हो कि दूझे पास नहीं कोई और तक का ला रहे है येस effect रहे गए थे हुन चलो second example कर ये जड़ा सठे rectangular component दे case चो हुनदा है मैं एथे नू force लावा ते तुसी लाव एदर नू दोना दे वीच बेटा telltale मिला दो 90 degree है हुन की फर्क पवेगा सानू दूझे दा असर जड़ी force दा है सानू मैसूस होएगा के नहीं होएगा एक question थोड़ा विचार करना है एही इस वीडियो दा टॉपिक है आंसर है जी नू एस केस च कोई भी effect दूझे ते नहीं होएगा क्योंकि दूझा बंदा जड़ा है उन 90 डिग्री ते हैं कि मान लो ना तुसी ये बाल खड़े ले तुसी उपर इत्थी मैं तकाल आ रहे हैं तुसी उपर नो खेच रहे हो सानू एक दूझे नाल कोई मतलब नहीं रहेगा असी एक दूझे दी force नो अफेक्ट नहीं कर सकते एक एक अग्जामपल नाल समझे ए चर्चा क्यों कर रहे हैं इंडिपेंडेंसे दी क्यों गल कर रहा है देखो जे एर बलून होंदे है जिड़े बड़े बड़े गुबारे होंदे आ बंदे भी बे बय जाना दे वाच्च ते उदुच गरम हवा से उपर नो शट दे आ त ता जड़ी गैस है वो गरम कर दें दी हवा ता करे साड़ा बलून उपपर नू जानदा है तो एक वेक्टर दे सामनाल दा सकते हैं कि उपर नू फोर्स लग रही है दा सकते हैं अच्छा हूं की हूंदा है जी 90 डिग्री दे wind आ जान दी है, हवा आ जान दी है कदर नूँए right side रूँँ है ये wind दी force है ये wind दी force है जी ये कि बिलकुल भी नहीं कोई फरक नहीं पहना ब्लॉन फोर्स ज्ञादा करदो गए तब वहींड नए चेहिन नहीं हो जाणा ज़िएंड फोर्स बॉछ वथा दोगे तब ब्लून इच अदर ओस चीज नूँ केंदे हैं इंडिपेंडेंट एक दूजे तो इंडिपेंडेंडेंट हों दा मतलब है उना नूँ एक दूजे ना कोई भी संबंद नहीं ओ एक दूजे ते एफेक्ट नहीं हों दे एनी की विंड दी स्पीड जादा होगी ते बलून उपर असी फिजिक्स दी पाशे चला है के आईए उन इसी प्रॉलम नूँ थोड़ा जै डाइग्राम दे रहें तस ये ठीक है यानि कि असी जड़ी विंड है ते बलून दी फोर्स है ज़ी ताकत है ओ थोड़ा में गराफ चे दस रहें टेल तेल देसा आपनाल मिला के असी ये खाना है देखो जी विंड दी ताकत लग रहे सी होरिजन्टली लेफ्ट तो राइट जा रहा सी उन्नों एक वखरा कलर दे दिये मन लो इन्नों कोई नंबर दे रहे हैं मैं एथे तक चार बिटा फोर्स दे जिड़े यूनिट हों दे हान फोर्स दे यूनिट हान ओं हों द त चार नंबर करके यूनिट यूनिट कंपेर कर सकी है जिजए है दो अनु लिख रहे हैं इन्नों लिखे रहे हों हँहां ओं नौ दी फिर यूनिट दी फोर्स बलून दी जड़ी force है वो मान लो इन्ही है इन्हें डब्बे होगे 1,2,3 यह तिन न्यूटन ऐ बलून दी force है vertically उप़र लग रही है ठीक है ना तेल मिली हुई है ता असी ज़र रिजल्ट करना है वो ऐसी इद्दा काट लेना है रिजल्ट असी इद्दा काट सकते हैं ए रिजल्ट बलून एदर नो जाएगा ठीक है बट ये दुनों कम्पोनेंट जड़े हां विंड दे ये तो अड़ा सी विंड और ए सी साड़ा बलून ये दुनों एक दुझे थे इंडिपेनेट रहने के फर्क नहीं पवेगा किद्दा एक एक एक्जामपल लिए सर मान लो विंड जड़ी फोर्स पांदा है जड़ी हवा फोर्स पांदी है बलून ते वह ज्यादा हो जन्दी होगी है मैं कहना किन्नी साथ 6 न्यूटन होगी चलो तो 6 न्यूटन जे हो जए तो मैंनों एक डाइग्राम बनाना पेड़ना एथे 6 न्यूटन तक होड़ेंटल कंपोनेंट हो गया बदा दुझे लो जी 6 न्यूटन सिर्फ समझन वास्ते कर रहे हैं 4 तो 2 बदा आते अच अच्छा हुन रिजल्टन कटो रिजल्टन एद्धर आजना है है ना हुने दसो क्या वर्टिकल कंपोनेंट नाल छेड़ छाड़ होई नहीं होता उन नहीं है देखो 3 न्यूटन समझे गालनू फर्ग नहीं पेंदा पिया है चलो एक और जी समझ देयां सर बलून दी फोर तो यह तीन तो शड़ के आसी करती है पांच ठीक है पांच करती है हुन रिजल्टन कर दो तो द ही करती न एदो वैक्टर ना हुन एदो एकटर हन चलो जी ए रिजल्टन निकल गया ठीक है क्या बलून दी जदो असी फोर्स रदाई, विंड दी फोर्स नो कोई भी फर्क पेया, नहीं पेया, ओ ता हल्ले भी देखो, एक दो दीन, चार, चार न्यूटन दी है, यह दोनों इंडिपेंडेंट है, तो असी देख सकते हैं, तो इतने असी उन सिटा भी कट सकते हैं, अस और दूजी चीज़ को, की किसा चेंजेज इन, वर्टिकल कंपोनेंट डज नॉट एफेक्ट, और सेंटल कंपोनेंट, एक दूजे नो कुछ भी एफेक्ट नहीं कर दे, ता हासी की कह सकते हैं, जी दोनों चीज़ां एफेक्ट नहीं कर दे हैं, ता उन्नों की कहन दे हैं, independent हान एक concept projectile समझन वास्ते सानु बड़ा काम आएगा ताकर कैसी उन्हों सिख रहे हैं यह ज़िए कि जदो भी आसी component split किता है independently तुसी उदेजान चाह सकते हो उन्हों एक अलग चीज मान सकते हो